इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सब से पहले देखने के लिए हलो दोस्तों, क्या आपने बिना पेट्रोल डीजल के गाड़ियों को चलते देखा है? नहीं ना, लेकिन भारत में एक ऐसी रहस्यमई पहाड़ी है, जहां गाड़िया तेल से नहीं बलकि अपने आप चलती है और इस पहाड़ी के आसपास अगर कोई रात को अपनी गाड़ी खड़ी कर दे, तो सुबह तक उसे अपनी गाड़ी ही नहीं मिलेगी ये कैसे होता है? अब तक रहस्य ही बना हुआ है ये रहस्यमई पहाड़ी लद्दाक के लेख शेत्र में हैं ये पहाड़ी किसी जादों से कम नहीं है वैक्यानिकों का मानना है कि इस पहाड़ी में एक चुम्बक ये शक्ती है जो गाड़ीों को करीब 20 किलोमेटर प्रति घंटे के रफ्तार से अपनी और खीच लेती है और इसलिए इसे मैगनेटिक हील कहा जाता है इस मैगनेटिक हील को ग्रैविटी हील के नाम से भी जाना जाता है और माना जाता है कि इस पहाड़ी पर गुरुत्वाकर्शन का नियम फेल हो जाता है गुरुत्वाकर्शन के नियम के अनुसार अगर हम किसी वस्तु को धलान पर छोड़ दे तो वो नीचे की तरफ लुड़केगी लेकिन चुमबकिये पहाड़ी पर ऐसा नहीं होता यहाँ हम किसी कार को अगर घेर में डालकर छोड़ दे तो कार धलान पर नीचे की और न जाकर उपर की और चरती है और यहाँ पर किसी तरल पदार्थों को भी बहाने पर वो नीचे की तरफ न जाकर उपर की तरफ बैता है वैग्यानिकू का मानना है कि गुरुद्वारा पठार साहिब के पास ठीद पहाडी में गजब की चुम्बकिये शक्ती है इस पहाडी की चुम्बकिये शक्ती से आस्मान में उडने वाले जहाज भी नहीं बच पाते हैं इस पहाडी के उपर से उडान भर चुके कई पाइलटों का दावा है कि यहाँ उडान भरते समय हवाई जहाज में कई जटके महसूस होते हैं हवाई जहाज को पहाडी की चुम्बकिय शक्ती से बचाने के लिए जहाज की रफ्तार बढ़ा दी जाती है हाला कि कुछ लोगों का मानना है कि इस पहाडी के आसपास की एक्षेत्रिय सौरचना दुरुष्टि भ्रम जैसा माहौल पैदा करती है जिससे नीचे की तरफ लोड़कती हुई वस्तू उपर की तरफ चर्थी दिखाई देती है इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही वीडियो को लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ वाटसब फेस्बूक पर शेयर जरूर करे जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले धन्यवाद